इन दिनों अगर किसी की हर जगा चर्चा है तो वो है निरव मोदी हाली में खबरे आई कि निरव मोदी ने पंजाब नेशनल बैंक को 11,300 करोड का चूना लगाया है ऐसे में बॉलिवुड स्टास ने भी अपने रियक्शन दिये है हाली में एक्टर रितेश देश्मुक ने अपने ट्विटर एकाउंट पर एक पोस्ट डाला रितेश ने निरव मोदी पर निशाना साथते हुए ये शेयर किया था बैंक चोर मैं था लेकिन इस मामले के बाद मैं फेल हो गया बता दे कि बैंक चोर रितेश की एक फिल्म है जिसमें उन्होंने एक बैंक लूटने वाले चोर का किरदार निभाया है वही इस कड़ी में एक्टर फरहान अक्टर ने भी अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर एक मैसेज शेयर किया है उन्होंने लिखा है कि 1965 में ततकालिम प्रदान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने एक लगजेरी कार खरीदने के लिए PNB से 5000 रुपे का लोन लिया था और उनके लोन को मंजूरी भी मिल गई इस दोरान शास्त्री जी ने कहा कि आम लोगों के लिए भी अधिकार होना चाहिए लेकिन 1967 में शास्त्री जी की मौत हो गई और वे लोन की रकम अदा नहीं कर सके इसके बाद बैंक ने उनकी पतनी ललिता शास्त्री को एक पत्र लिख लोन की रकम अदा करने को कहा इसके बाद ललिता ने अपनी पेंशन से लोन की पूरी रकम भरी और आज भी वेकार उनके पास रखी है आखिर में फ़रान ने कहा कि इसे कहतेई मांदारी तो सुना आपने वैसे आपको क्या लगता है कि फरहान का कहना ठीक है या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताएं